दोस्तों realme India में बहुत जल्दी अपनी दो नए स्मार्ट वॉच लॉन्च करने वाला है, जिसमें है realme Watch S और realme Watch S Pro। मैंने ऑलरेडी realme Watch S के ऊपर में वीडियो बना दिया है, जिसमें मैंने सारी डिटेल्स आपको बताई हैं कि realme Watch S में कौन-कौन से फीचर्स होने वाले हैं। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं realme Watch S Pro के फुल स्पेसिफिकेशंस के बारे में, इसकी क्या प्राइस हो सकती है, सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है। वैसे दोस्तों realme जो अपनी स्मार्ट वॉच इंडिया में लॉन्च करेगा वो 23 दिसंबर को कर रहा है, लेकिन इसका जो प्रो वाला वेरिएंट है ना, ये काफी लोग सोच रहे हैं कि भाई इसमें कौन से फीचर्स होंगे ऐसे खास जो ये प्रो वेरिएंट होगा। तो इस वीडियो में आपको सब कुछ पता चलेगा, क्योंकि लॉन्च होने के पहले ऑलमोस्ट सारी डिटेल्स बाहर आ चुकी हैं कि भाई realme Watch S Pro में कौन कौन से फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों realme Watch S Pro के डिस्प्ले के बारे में। तो इस स्मार्ट वॉच में 1.39 इंच की एमोलेड की डिस्प्ले मिलेगी जो टच स्क्रीन के साथ में आती है। अगर बात करें स्क्रीन रेजोल्यूशन की तो 454 इंटू 454 पिक्सल के स्क्रीन रेजोल्यूशन देखने को मिलेगा और इसकी डिस्प्ले जो है वो सर्कुलर शेप में होने वाली है। 450 निट्स की आपको ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। तो एमोलेड डिस्प्ले है तो काफ़ी ब्राइट होगी और इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन मिलेगा। कलर्स वगैरह बहुत ही आपको क्लियर दिखेंगे, मतलब कि जो एक्चुअल कलर है वही दिखेगा। तो ओवरऑल जो डिस्प्ले है realme Watch S Pro की वो बहुत ही अच्छी आपको देखने को मिलने वाली है। वहीं पर realme Watch S Pro में आपको बताया जा रहा है कि 100 प्लस फेस वॉचेस देखने को मिलेंगे और इसमें शायद से आप खुद के कस्टमाइज इमेज को भी सेट कर पाओगे एज अ फेस वॉच, तो ये भी काफ़ी सही बात है। और अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी की तो realme Watch S Pro stainless steel की बनी होगी। इसकी बेसिकली जो एलॉय होगी, बॉडी होगी, वो स्टेनलेस स्टील की है, तो बिल्ड क्वालिटी भी यहाँ पर आपको काफ़ी सही मिल जाती है। वैसे बताया जा रहा है कि realme Watch S Pro का जो वेट है वो 63.5 ग्राम का होने वाला है विथ स्ट्रैप, तो मतलब कि बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी सही है और ये लाइट वेटेड भी बहुत ज़्यादा रहेगी, आप बहुत देर तक इसको पहन सकते हो। Realme Watch S Pro में आपको जीपीएस भी मिलेगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ड्यूल सैटेलाइट जीपीएस का यूज़ किया गया है, इसकी वजह से आपको एक्यूरेसी बहुत ही अच्छी देखने को मिलेगी, बिल्कुल एग्जैक्ट एक्यूरेसी आपको इसमें देखने को मिलने वाली है। वहीं पर अगर बात करें कुछ फिटनेस के बारे में तो इसमें आपको ब्लड ऑक्सीजन सेचुरेशन मिलता है जिसको SpO2 भी बोलते हैं, और इसमें आपको हार्ट रेट मॉनिटरिंग भी मिल जाएगी 24/7 वाली। और इसके साथ ही साथ Realme Watch S Pro 5 ATM water resistant होने वाली है। इसका मतलब कि आप इसको 50 मीटर अंदर तक पानी में लेकर जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। इसके बाद अगर बात करें कुछ स्पोर्ट्स मोड की तो ऑलमोस्ट इसमें ऐसा बताया जा रहा है कि 15 स्पोर्ट्स मोड होने वाले हैं Realme Watch S Pro में, जैसे कि swimming, cricket, yoga, outdoor running, indoor running, walking, outdoor cycling, hiking और फ्री स्टाइल जैसे आपको 15 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलेंगे। खास करके जिनको हम डेली लाइफ में यूज करते हैं ऑलमोस्ट वो सभी स्पोर्ट्स मोड आपको Realme Watch S Pro में देखने को मिल जाते हैं। Realme Watch S Pro में ड्यूल कोर प्रोसेसर भी होने वाला है, तो ये स्मार्ट वॉच थोड़ी पावरफुल भी आपको देखने को मिले। अब बात करते हैं दोस्तों Realme Watch S Pro के बैटरी के बारे में। तो इस स्मार्ट वॉच में 420 mAh की बैटरी मिलती है, जो लगभग से सिंगल चार्ज पे आपको 14 डेज का बैटरी बैकअप देगी। तो मेरे हिसाब से 14 डेज का बैटरी बैकअप बहुत ही ज़्यादा है एक हिसाब से एक स्मार्ट वॉच के लिए। और इसमें तकरीबन दो घंटे के आसपास टाइम लगेगा इसको फुल्ली चार्ज होने के लिए। और इसमें आपको मैग्नेटिक चार्जिंग केस मिलती है जिसकी मदद से आप इसको चार्ज कर पाओगे। वहीं पर दोस्तों जो Realme Watch S है उसमें 390 mAh की बैटरी है, तो इसमें से आपको जो बैटरी मिलेगी जो प्रो वाले वेरिएंट में वो थोड़ी सी बड़ी बैटरी मिल रही है, इस वजह से आपको बैटरी बैकअप भी थोड़ा ज़्यादा देखने को मिल रहा है। और अगर बात करें कुछ एडिशनल फीचर्स की, तो इसमें आपको स्मार्ट कंट्रोल मिल जाता है, जैसे कि आप डेट वगैरह चेंज कर सकते हो, कस्टम डायल मिलेगा, फीचर्स में ऐसे आपको बहुत सारे मिलेंगे। और अगर बात करें कुछ नोटिफिकेशन कंट्रोल्स वगैरह की या फिर अलर्ट्स की, तो आपको कॉल का नोटिफिकेशन मिलेगा, मैसेज का मिलेगा, वेदर अपडेट है, फाइंड my phone है, म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हो, कैमरा कंट्रोल आप कर सकते हो। इसके साथ ही साथ आप पावर सेव मोड को भी इनेबल कर सकते हो, do not disturb को इनेबल कर सकते हो, और आप इसमें स्टॉप वॉच का भी यूज कर सकते हो। बहुत सारे इस तरह के आपको फीचर्स देखने को मिलेंगे। अगर बात करें भाई कनेक्टिविटी की, तो Realme Watch S Pro Android 5.0 या फिर उसके अबव का कोई वर्जन होगा तो उसके साथ कनेक्ट हो जाएगी। अगर आपके पास में आईफोन है तो iOS 9.0 या फिर उसके अबव का कोई वर्जन है तो उसके साथ में Realme Watch S Pro easily connect हो जाएगी। तो अभी तक दोस्तों जो अपडेट आया है उनके अकॉर्डिंगली यही पता चला कि ये सारे फीचर्स होने वाले हैं Realme Watch S Pro में। अगर बात करें प्राइस की, तो अभी तक प्राइस ऐसे गेस भी नहीं की गई है कि कितनी होगी, लेकिन मुझे जितना लग रहा है कि Realme Watch S Pro की जो प्राइस होगी वो अंडर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास होने वाली है। बाकी दोस्तों ये तेईस दिसंबर को लॉन्च हो रही है इंडिया में, तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा और उस दिन मैं आपको सारी डिटेल बता दूंगा Realme Watch S Pro के कि भाई एग्जैक्ट क्या फीचर्स इसमें है और क्या प्राइस इसकी निकल कर आई है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये छोटा सा अपडेट आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लाइक करिए, चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करें कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।